नमस्कार दोस्तों आज सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज हम सिंगल कलर का ये खुबसूरत सा डिजाइन बनाएंगे जिसे आप जर्ण स्वेटर में, लेडिस कार्डिगन में, जैकेट में, कोटी में, टॉप में, कैप में चाहें किसी भी मन चाहे, प्रजेक्ट में बना सकते हैं इसे बनाने के लिए, छे के मल्टिपल फंदे चाहिए, और चार फंदे एक्स्ट्रा आपसे गुजारिश है कि यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लें, यहाँ पर आपको प्रदिन एक निया डिजाइन देखने को मिलेगा और यदि आपने सब्सक्राइब कर लिया है, तो इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद तो हम डिजाइन बनाते हैं पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर दो फंदा उल्टा फिर चार फंदा सीधा बनेंगे एक, दो, तीन, चार पहला फंदा ऐस टिच है और इन ही छो फंदो को हमें पूरी लाइन में दुराना है दो फंदा उल्टा और चार फंदा सीधा दो फंदा उल्टा और चार फंदा सीधा इसी तरह बुनते हुए पूरी लाइन कम्प्लेट कलें और लास्ट में दो फंदा उल्टा और लास्ट में दो फंदा सीधा पीछे से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे फिर दो फंदा सीधा और चार फंदा उल्टा फिर दो फंदा सीधा और चार फंदा उल्टा इस तरह दो फंदा सीधा बुनते हुए और चार फंदा उल्टा बुनते हुए पूरी लाइन कंप्लेट कर लेंगे थर्ड रो और फ्रंट साइड थर्ड लाइन भी फर्स्ट लाइन की तरह ही बुना जाएगा यानि पहला फंदा स्लिप कर लेंगे फिर दो फंदा उल्टा और चार फंदा सीधा इस तरह दो फंदा उल्टा बुनते हुए और चार फंदा सीधा बुनते हुए पूरी लाइन कंपलेट कर लेंगे 4th row और back side 4th row, 2nd row की तरफ बना जाएगा यानि पहला फंदा slip कर लेंगे फिर दो फंदा सीधा और चार फंदा उल्टा दो फंदा सीधा और चार फंदा उल्टा बुनते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे फिफ्थ रो और फ्रन्ट साइट पांचवी लाइन में डिजाइन दो फंदा आगे आ जाएगा यानि पहला फंदा सीधा और दो फंदा जो उल्टा था अब वो दो फंदा सीधा हो जाएगा यानि की चार फंदा सीधा बनेंगे और लास्ट के दो सीधे फंदे थे वो अब उल्टे हो जाएगे चार फंदा सीधा दो फंदा उल्टा चार फंदा सीधा दो फंदा उल्टा इस तरह पूरी लाइन इसी तरह कंप्लेट करेंगे शिक्त रो और बैक साइड पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और दो फंदा उल्टा फिर दो फंदा सीधा फिर चार फंदा उल्टा फिर दो फंदा सीधा और चार फंदा उल्टा इन ही छे फंदो को हमें पूरी लाइन में दो फंदा सीधा चार फंदा उल्टा दो फंदा सीधा चार फंदा उल्टा साथ वी लाइन भी पांच वी लाइन की तरह ही बना जाएगा यानि पांच फंदा सीधा दो फंदा उल्टा फिर चार फंदा सीधा दो फंदा उल्टा चार फंदा सीधा दो फंदा उल्टा और पीछे से छटी राइन की तरह तीन फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, फिर चार फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, चार फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा 9th row और front side पहला फंदा slip कर लेंगे अब design फिर 2 फंदा आगे आजाएगा यानि 2 फंदा सीधा बुनेंगे और last का 2 फंदा जो था सीधा वाला अब वो उल्टा हो जाएगा फिर 4 फंदा सीधा दो फंदा, चार फंदा सीधा था तो उसका दो फंदा, दिजाइन दो फंदा आगे बढ़ गया तो उल्टा वाला फंदा यहां सीधा बन गया है और लास्ट के दो सीधे फंदे जो है वो अब उल्टे हो जाएंगे तो दो फंदा उल्टा और चार फंदा सीधा दो फंदा उल्टा और चार फंदा सीधा देखे यहाँ पे चार फंदा सीधा बने गया थे डिजाइन दो फंदा आगे बढ़ गया तो ये चार फंदा सीधा हो गया और कि लास्ट वाले दो सीधे फंदे जो थे वो अब दो उल्टे फंदे बन जाएंगे तो दो उल्टा फंदा हो गया और फिर चार फंदा सीधा बनेंगे एक, दो, तीन, चार डिजाइन दो फंदा उल्टा, चार फंदा सीधा दो फंदा उल्टा, चार फंदा सीधा का ही है हर चौथे लाइन के बाद डिजाइन दो फंदा आगे बढ़ जा देगी तो चार फंदा यहां सीधा हो गया है तो अब दो फंदा उल्टा और चार फंदा सीधा लास्ट फंदा एस्टिच है तो उसे सीधा बुन लेंगे पीछे से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे पिर चार फंदा उल्टा दो फंदा सीधा पिर चार फंदा उल्टा और दो फंदा सेधा आए इसी तरह बुनते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर ले ग्यारवा बारवा लाइन नवे दस्वे लाइन की तरह ही होगा यानि तीन फंदा सेधा बुनेंगे दो फंदा उल्टा और चार फंदा सेधा तो फंदा उल्टा चार फंदा सेधा तो फ्रांस डिजाइन आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा चार फंदा सीधा और दो फंदा उल्टा चार फंदा सीधा और दो फंदा उल्टा का डिजाइन है चार लाइन बुनने के बाद दिजाइन दो फंदा आगे बढ़ जा रही है बारा लाइन का ये रिपीटेड डिजाइन है डिजाइन बहुत ही आसान है सामने से देखिए ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से डिजाइन एक तरफ ऐसे अंगल में बढ़ते हुए जा रहा है तो फ्रांस डिजाइन आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा डिजाइन आपके सामने है इसे आप अपने स्वेटर में बनाएए इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने रिष्टेदारों में शेर कीजिए बेल आइकन प्रस कीजिए ताकि मेरे अगली वीडियो का नॉटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद